फ्रेंड्स, जब हम अपने प्लांट्स में अलग अलग तरीके के फर्टिलाइज़र डालते हैं तो धीरे धीरे हमें समझ में आने लगता है कि कौन सा फर्टिलाइज़र डालने से हमारे प्लांट में क्या असर होता है और उसके क्या फ़ायदे होते हैं। तो आज जो मैं फर्टिलाइज़र आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये मेरा आजमाया हुआ फर्टिलाइज़र है। अगर आपके किसी प्लांट में बहुत टाइम से कोई नई ब्रांच नहीं दिख रही है, पत्तियाँ नहीं आ रही हैं, नहीं तो ज़रूर उसमें फिर फूल भी नहीं आ रहे होंगे, क्योंकि जब प्लांट में नई पत्तियाँ आती हैं तभी उसमें नए फूल और कलियाँ आने शुरू होते हैं। तो ये जो मैं फर्टिलाइज़र आपको दिखा रही हूँ, इसमें पोटेशियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस और सल्फ़र तीनों जो है अच्छी मात्रा में मौजूद हैं और इसको आप अपने प्लांट्स में डालेंगे तो 100 परसेंट आपके प्लांट की जो ग्रोथ रुकी हुई है वो शुरू हो जाएगी और उसमें नई कलियाँ और फूल भी आपको दिखाई देने शुरू हो जाएँगे। इस फर्टिलाइज़र को आप अपने सभी flowering प्लांट्स में डाल सकते हैं, जैसे गुलाब हो गया, गुड़हल हो गया, जितने भी सारे विंटर flowering प्लांट्स हैं उन सब में डाल सकते हैं और उन प्लांट्स में भी डाल सकते हैं जिनमें कि ग्रोथ बिल्कुल रुकी हुई है, ना कोई पत्ती आ रही है, ना कोई नई ब्रांच आ रही है। तो हर तरीके के प्लांट में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फर्टिलाइज़र हम बनाना शुरू करते हैं। ये बिल्कुल organic fertilizer है और ये सब चीज़ें आपके घर में बिल्कुल आसानी से मिल जाएंगी। फर्टिलाइज़र बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने देखिए ये प्याज के छिलके लिए हैं, जो उनकी सबसे ऊपर वाली सतह होती है वो वाली चीज़ ली है मैंने। अंदर की चीज़ छिलके हमें नहीं लेने हैं और उनको एक दो दिन धूप लगा लीजिए, नहीं तो ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैं फर्टिलाइज़र अपने सारे प्लांट्स के लिए बना रही हूँ। मेरे पास 20-25 पॉट हैं तो इसलिए ये छिलके ज़्यादा हैं। ये लगभग सात आठ प्याज के छिलके हैं। फ्रेंड्स, प्याज के छिलकों में भरपूर मात्रा में हमें पोटेशियम मिलता है, साथ में ही इसमें सल्फ़र भी मिलता है और बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं। तो ये सारे छिलके मैं लगभग पाँच लीटर पानी में डाल दूंगी और इन्हें अच्छी तरीके से डुबो दूंगी। इन इसमें जो सल्फ़र मिलता है फ्रेंड्स, सल्फ़र की वजह से जो है रुकी हुई ग्रोथ शुरू हो जाती है और जो पोटेशियम होता है, पोटेशियम की वजह से जो है फ्लावरिंग बूस्ट होती है, नई कलियां आनी शुरू हो जाती हैं। अब जो मैं दूसरी चीज़ ले रही हूँ, ये देखिए केले के छिलके हैं। ये केले के छिलके मैंने सुखा लिए थे, आप इनकी जगह पे फ्रेश केले के छिलकों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेरे पास सूखे हुए रखे थे तो अब मैं इनका ही इस्तेमाल कर रही हूँ। ये भी वैसे ही काम करते हैं। तो लगभग ये भी पाँच छः केले के छिलके हैं। गर्मियों में मैंने सुखा के ले रख लेती हूँ और समय समय पे इनका इस्तेमाल करती हूँ। फ्रेंड्स, केले के छिलके जो भरपूर होते हैं, पोटेशियम में भरपूर भरपूर होते हैं। आप इनको अपने flowering प्लांट में डाल के देखिए, इनका लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको बिल्कुल ज़बरदस्त कमाल का रिजल्ट मिलेगा। तो ये छिलके भी मैंने इसमें डाल दिए हैं और मैं इनको अच्छी तरह से मिला मिला दूंगी। अब जो ये organic fertilizer बनके तैयार हो रहा है फ्रेंड्स, ये भरपूर होगा सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में, पोटेशियम में और सल्फ़र में। इसके अलावा जो हमारे केले के छिलके होते हैं उसमें जो शुगर होती है वो बाद में कार्बोहाइड्रेट में कन्वर्ट होकर हमारे प्लांट्स को एनर्जी भी प्रदान करती है। हमारे जो वीक प्लांट होते हैं उनमें ताकत आती है और वो फिर अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। और फ्रेंड्स, ये तीसरी चीज़ मैं इसमें मिला रही हूँ, ये चाय की पत्ती है। चाय की पत्ती जो है बहुत सारे अमीनो एसिड इसमें होते हैं और साथ ही साथ ये जो है नाइट्रोजन का भी रिच सोर्स होती है।
नाइट्रोजन हमारे प्लांट के लिए एक बहुत ही ज़रूरी जो है पोषक तत्व होता है। इसी की वजह से जो प्लांट में ग्रोथ होती है, जब अच्छी ग्रोथ होगी तभी हमारा प्लांट उसमें अच्छे फूल और फल आएँगे। तो ये दो तीन छोटी चम्मच मैंने फ्रेश चाय की पत्ती ली है, क्योंकि मैं ज़्यादा मात्रा में फर्टिलाइज़र बना रही हूँ, इसलिए मैंने तीन चम्मच ली है। अगर आपके पास घर में कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं है तो आप खाली चाय की पत्ती को भी पानी में भिगो दीजिए 24 घंटे के लिए और उसका इस्तेमाल भी करेंगे तो आपके प्लांट्स में बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। गुलाब और जितने भी flowering plants हैं उनमें चाय की पत्ती बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। अब मैं इसको ढककर लगभग दो दिन के लिए भिगा कर रख दूँगी और दो दिन के बाद मैं इस फर्टिलाइज़र को अपने प्लांट्स में डालूँगी। अब दो दिन हो चुके हैं फ्रेंड्स, अब हम इसको देखते हैं। हमारे प्याज के छिलके और जो केले के छिलके हैं वो अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। इनका जितना भी रस था हमारा पानी में आ चुका है। चाय की पत्ती भी सारा अपना रस छोड़ चुकी है और ये बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र बनके तैयार हुआ है। इसे हम किसी स्टिक की सहायता से हिला लेंगे और देखिए प्याज के छिलके और केले के छिलकों ने अपना सारा रस इसमें छोड़ दिया और देखिए डार्क ब्राउन कलर का ये फर्टिलाइज़र बनके तैयार हो गया है। अब मैं इसमें से ये सारे छिलके निकाल कर अलग कर लूँगी और जो पानी बचेगा इसको मैं पहले डाइल्यूट करूँगी, फिर अपने प्लांट्स में डालूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये फर्टिलाइज़र बिल्कुल बनाने के लिए तैयार है। अब मैं इसको जितने तीन भाग मैंने अगर इसके लिए हैं उसका डबल पानी मैं इसमें मिलाऊंगी। देखिए ये मैंने तीन छोटे मग मैंने अपनी केन में डाले हैं और जितना मैंने फर्टिलाइज़र लिया है उसका डबल सादा पानी मैं इसमें मिलाऊंगी। कभी भी डायरेक्ट इस फर्टिलाइज़र को प्लांट में ना डालें क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए इसको हमेशा डाइल्यूट करना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए मैंने जितना उसमें फर्टिलाइज़र लिया था उसमें उतना ही मैं इसको डबल करके इसमें सादा पानी मिला रही हूँ ताकि ये डाइल्यूट हो जाए। अब ये हमारा बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग फर्टिलाइज़र बनके तैयार हो चुका है। अब मैं इसे प्लांट में डालूंगी। फ्रेंड्स, इसको हर महीने में 10-10 दिन के गैप पर आप अपने प्लांट्स में डाल सकते हैं। लगभग 100 एम एल के करीब डाल दीजिए और उसके बाद ऊपर से सादा पानी डाल दीजिए। अगर अगर प्लांट की मिट्टी आपकी सूखी है तो फर्टिलाइज़र डालने के बाद सादा पानी भी डाल सकते हैं। तो मैं थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इसको सभी प्लांट्स में डाल दूँगी। इसी तरह से हम हमें समय-समय पर अपने प्लांट्स में अपने घर के बने हुए organic fertilizer डाल देने चाहिए। इससे हमारी जो प्लांट की मिट्टी है उसकी जो है उर्वरा शक्ति भी अच्छी बनी रहती है और हमारे प्लांट्स में अच्छी खासी फ्लावरिंग हम घर में घर की ही चीज़ों से ले सकते हैं फ्रेंड्स। और अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। जय भोलेनाथ की। फिर मिलूंगी मैं आपसे एक नए अच्छे से वीडियो के साथ।